बिहार के छात्र छात्राओं को बेहतर शिक्षा मिल सके, इसके लिए छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की गई है। बता दें कि इस योजना के तहत छात्रों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए आर्थिक सहायता व स्कॉलरशिप प्रदान की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का लाभ केवल वे छात्र ही उठा पाएंगे जो अपनी खराब आर्थिक स्थिति की वजह से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। इस छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत लगभग 200 से अधिक कॉलेज हैं और 80 से अधिक कोर्स उपलब्ध हैं। इसे विद्यार्थी अपनी इच्छा अनुसार एडमिशन लेकर पूरा कर सकते हैं। चलिए हम आपको बताते हैं कि इस योजना का लाभ छात्र कैसे उठा सकते हैं। उससे पहले यह जान लें कि इस छात्रवृत्ति योजना के लिए कौन से छात्र आवेदन कर सकते हैं। इस छात्रवृत्ति के लिए बिहार के स्थायी निवासी के द्वारा ही आवेदन किया जा सकता है। इस योजना का लाभ दसवीं पास छात्र ले सकते हैं। बारहवीं कक्षा के छात्र भी इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। इसके साथ ही वैसे छात्र जो कॉलेज में नामांकन कराने या फिर फाइनल ईयर के छात्र हैं, वे भी इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। वैसे छात्र जो इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं, उनके पास कुछ जरूरी दस्तावेज होने जरूरी हैं। इन दस्तावेजों में आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, फीस की रसीद, पासपोर्ट साइज फोटो, शिक्षा संबंधी प्रमाण पत्र यानी कि मार्कशीट, अभिभावक का हस्ताक्षर और छात्र का हस्ताक्षर शामिल होना चाहिए। इस योजना का लाभ उठाने के लिए उम्मीदवार को सबसे पहले इसके आधिकारिक वेबसाइट www.ccbnic.in पर जाना होगा, जहां जाकर उन्हें अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और इसके बाद यहां जो भी जानकारी पूछी गई है उन सभी जानकारी को दिए गए जगहों पर भरना होगा। उम्मीदवार फॉर्म भरने के बाद अपना एप्लीकेशन रिसिप्ट और काउंसलिंग लेटर डाउनलोड करना ना भूलें। बता दें कि इस छात्रवृत्ति के अंतर्गत सरकारी यूनिवर्सिटी के कुछ प्रमुख कॉलेज हैं। S C, S T, O B C, general और माइनॉरिटी विद्यार्थियों को उनके चुने गए कोर्स के अनुसार 100% तक की छात्रवृत्ति यानी कि चालीस हजार रुपए से पचहत्तर हजार रुपए तक का लाभ प्रतिवर्ष दिया जाता है। इस योजना का लाभ उठाने वाले छात्रों से किसी प्रकार का शुल्क किसी भी रूप में, जैसे application form, registration, counselling, allotment या एडमिशन के नाम पर नहीं लिया जाता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।